नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel पर। देखिए मित्रों, मनोविज्ञान के संपूर्ण सिलेबस के मॉडल पेपर की सीरीज अपनी चल रही है, जिसमें आठ मॉडल पेपर किए जा चुके हैं। ये अपना नौवां मॉडल पेपर है और इसमें भी आपके तीस प्रश्न बिल्कुल परीक्षा पैटर्न के हिसाब से रहेंगे। मित्रों, टॉपिक्स के हिसाब से टॉपिक वाइज जो मॉडल पेपर सीरीज है वो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। पचपन मॉडल पेपर उसके अपलोड कर दिए गए हैं और पीडीएफ आप लेना चाहो तो इंस्टा मोजो स्टोर का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और साइंस के टेस्ट भी आप इक्यावन मॉडल पेपर वहाँ से ले सकते हैं। चलिए साथियों शुरू कर लेते हैं और अगर आपको मॉडल पेपर पसंद आए तो उसके बाद चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और लाइक करना वीडियो को अगर आपको पसंद आए तो। चलिए पहला आपका प्रश्न है कि बालक को अपनी सभी प्रतिभाओं के विकास का प्रयास करने के लिए चाहिए। ए सभी खेल खेले, दो सभी पाठ्य सहगामी क्रियाओं में भाग ले, सी सभी विषयों का गहन अध्ययन करे और डी है दूसरों का विकास करे। तो देखिए बालक को अपनी सभी प्रतिभाओं के विकास के प्रयास के लिए क्या प्रयास करना चाहिए? सभी पाठ्य सहगामी क्रियाओं में भाग लेना चाहिए। भाई पढ़ना तो चाहिए उसको, लेकिन सभी प्रतिभाओं में निखार लेकर के आना तो पाठ्य सहगामी क्रियाओं में भाग भी उसको लेना होगा। तो ऑप्शन बी मित्रों यहाँ पे सही उत्तर आपका रहेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न, बालकों को श्रेष्ठ रूप से सीखने के लिए आवश्यक है। ए विद्यालय में अच्छा पुस्तकालय हो, बी शिक्षक बालकों को अधिकाधिक गृह कार्य देता हो, सी बालक के माता पिता तथा अथवा संरक्षक भी शिक्षा में रुचि रखते हों, या डी है शिक्षक कक्षा में बालकों को क्रियाशील बनाते हुए शिक्षण कार्य करते हों। तो निश्चित ही ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। आराम से, कहीं कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए। चलिए अगला प्रश्न, प्रभावी शिक्षण हेतु आवश्यक तत्व है। प्रभावी शिक्षण के लिए आवश्यक तत्व क्या है? शिक्षण सामग्री की विविधता, प्रयुक्त शिक्षण तकनीक, संप्रेषित विषय सामग्री और बालक शिक्षक के मध्य अंतर संबंध। तो मित्रों देखिए, प्रभावी शिक्षण हेतु आवश्यक तत्व क्या है? सबसे ज़्यादा आवश्यक जो तत्व है वो है आपका एक प्रकार से प्रयुक्त शिक्षण टेक्निक। टेक्निक कौन सी ले रहा है, है ना। देखिए बालक शिक्षक के मध्य अंतर संबंध ये तो अच्छा होना ही चाहिए, लेकिन ये अंतर संबंध भी इस टेक्निक के अंतर्गत ही आ जाता है। तो निश्चित ही उत्तर जो है वो बी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही रहेगा। चलिए आपका चौथा प्रश्न है कि यदि आप अपनी कक्षा में उच्च कोटि का अधिगम करना चाहते हैं तो आपके लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? ए शिक्षक व्याख्यानों तथा अधिगम प्रशिक्षणों परीक्षणों की आवश्यकता है। दूसरा है बालकों द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से अभिगमित सांस्कृतिक प्रतिमानों की आवश्यकता है। सी है बालकों द्वारा शैक्षिक सांस्कृतिक पक्षों के व्यवहारिक प्रशिक्षण की आवश्यकता है, या डी बालकों को अपनी पाठ्य पुस्तकों की सामग्री को दैनिक रूप से रटने की आवश्यकता है। तो यहाँ पे आपका प्रश्न देखिए, उच्च कोटि अधिगम के लिए क्या आवश्यक है, है ना। तो प्रश्न क्या हो, सही उत्तर क्या होगा? बालकों द्वारा शैक्षिक सांस्कृतिक पक्षों के व्यवहारिक प्रशिक्षण की आवश्यकता है, है ना।
तो ऑप्शन नंबर सी मित्रों यहाँ पे आपका सही उत्तर इस प्रश्न का रहेगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और थोड़ा सा भी ध्यान से पढ़ के अगर करें तो इस प्रश्न को आसानी से सही किया जा सकता है। अगला आपका प्रश्न, आपके अनुसार शिक्षण का स्वरूप है एक अंत प्रक्रिया मात्र, दो बी ऑप्शन है सीखने में सहायक प्रक्रिया, सी है एक परिपक्व एवं दूसरे अपरिपक्व व्यक्ति के मध्य संबंध, और डी है उपरोक्त सभी। तो देखिए शिक्षण जो है वो एक अंत प्रक्रिया मात्र, एक अंत प्रक्रिया मात्र तो नहीं है, लेकिन हाँ अंत प्रक्रिया है, ये सही है। तो यहाँ पे अगर अपन उत्तर देंगे सीखने में सहायक प्रक्रिया भी है निश्चित रूप से, तो सारी बातें ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका सही उत्तर मित्रों रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न, एक शिक्षक को अपनी कक्षा में नियंत्रण हेतु किस विधि का प्रयोग करना चाहिए? प्रभुत्ववादी का तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। प्रजातांत्रिक, और ये ठीक लग रहा है आपने को। सी ऑप्शन देखते हैं कि बालकों के दुर्व्यवहार को व्यवस्था से कम करने के उपाय, तो डी है निष्पक्ष रूप से विद्यालय नियमों के अनुपात की बाध्यता, तो बाध्यता वगैरह नहीं करते अपन। प्रजातांत्रिक उपागम यहाँ पे सही रहेगा। प्रजातांत्रिक रूप से एक प्रकार से सबको साथ लेकर के चलने का प्रयास करना चाहिए। अगला आपका प्रश्न है, शिक्षण प्रक्रिया के दौरान सभी बालक आपके द्वारा पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर नहीं देते हैं, तो आप इस समस्या का समाधान कैसे करेंगे? प्रश्न बार बार दोहराएंगे, बालकों पर गुस्सा हो जाएंगे, तो दोनों ही कार्य करने अच्छे नहीं हैं। सी है प्रश्न को वहीं छोड़ देंगे, तो प्रश्न को भी नहीं छोड़ सकते, तो अपन क्या करेंगे? अपन करेंगे प्रश्न बदल कर उत्तर प्राप्त करेंगे, यानी बच्चों से अपने को उत्तर तो प्राप्त करेंगे अपन, लेकिन थोड़ा सा प्रश्न का रूप चेंज कर देंगे, थोड़ा सा उसमें हिंट डाल देंगे, है ना। तो प्रश्न बदल कर उत्तर प्राप्त अपन धीरे धीरे कर लेंगे। ठीक है मित्रों, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही उत्तर यहाँ पे आपका रहेगा। पॉजिटिव एटीट्यूड के आधार पर इसमें आंसर आपका किया जाएगा। आठवां प्रश्न है कि शिक्षक अभिभावक वार्तालाप का सबसे बड़ा लाभ यह होता है कि ए बालक की उपलब्धियों व लक्ष्यों के बारे में शिक्षक अभिभावक दोनों सहमत हो जाते हैं, और आपका बी ऑप्शन है कि शिक्षक अभिभावक को समझाता है कि उसने बालकों को किस आधार पर कितने कितने अंक दिए हैं। सी है अभिभावक शिक्षक को बालक का पूर्ववृत्त बताता है, यानी पहले की बातें बताता है। अभिभावक शिक्षक से पूछे पूछे ही कि बालक का गृह कार्य पूरा करने में वह कैसे तथा कितनी सहायता करे। तो देखिए पेरेंट टीचर मीटिंग का जो फ़ायदा वो ये है कि बालक की उपलब्धियों और लक्ष्य के बारे में शिक्षक अभिभावक दोनों सहमत हो जाते हैं इसमें। तो ऑप्शन आपका बी सॉरी ए जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे मित्रों आपका रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न है कि गेस्टाल्ट का अर्थ क्या है? तो सब लोग जानते हैं पूर्णाकार, इसका अर्थ है पूर्ण आकार। ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से क्या एक आजकल दी जा रही शिक्षा की प्रमुख विशेषता है? बालकों के भविष्य को सुधारती है, इसमें ज्ञान का स्वरूप एकदम सैद्धांतिक है, इसमें ज्ञान उच्च श्रेणी का है, या इसमें ज्ञान का स्वरूप नीरस है? तो इसमें आंसर होगा बी, इसमें ज्ञान का स्वरूप एकदम क्या है, सैद्धांतिक है। ये प्रमुख विशेषता आज के वर्तमान युग की शिक्षा की, सैद्धांतिक शिक्षा जो वो दी जा रही है। प्रैक्टिकल नॉलेज मित्रों थोड़ा सा कम हो रहा है, सिद्धांत सिद्धांत ज़्यादा पढ़ाए जा रहे हैं एक प्रकार से, अपन प्रैक्टिकल नॉलेज की बात करें वो थोड़ा सा कम है। तो ऑप्शन बी निश्चित रूप से यहाँ पे आपका आंसर रहेगा। अगला आपका प्रश्न है कि आपके अनुसार कक्षा में सभी बालकों को एक जैसा ही गृह कार्य देना ठीक है? जी हाँ, इससे मूल्यांकन सही होता है। बी है जी नहीं, क्योंकि सब बालकों का योग्यता स्तर समान नहीं होता। आपका सी ऑप्शन है जी नहीं, क्योंकि बालकों की अभिरुचि अलग अलग हो सकती है। और डी है जी हाँ, क्योंकि शिक्षक का काम आसान हो जाता है। देखिए मित्रों, गृह कार्य एक जैसा देना क्या ठीक है ये पूछा है, तो ठीक तो नहीं है, तो आपका या तो बी है या सी है। अब बी में क्या दे रखा है देखिए, क्योंकि सब बालकों का योग्यता स्तर समान नहीं होता, ये बात ठीक है, लेकिन अभिरुचि का भी यहाँ पे रुचि का, भाई रुचि सिद्धांत पाठ्यक्रम जब बनाते हैं तो रुचि का सिद्धांत भी उसमें काम में लेते हैं। तो यहाँ पे आंसर आपका सी रहेगा, जी नहीं, क्योंकि बालकों की अभिरुचि अलग अलग होती है, ठीक है, अलग अलग हो सकती है, यह भी सही है। तो ऑप्शन सी निश्चित रूप से इसका प्रश्न का आंसर आपका होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला आपका प्रश्न है, देखिए दो बालकों की हो सकता है जो योग्यता है वो समान हो सकती है दो बालकों की, लेकिन रुचि उनकी अलग अलग हो सकती है। अब उनको एक ही रुचि का अगर मतलब अपन गृह कार्य दे देंगे तो कहाँ तक वो सही है, बिल्कुल सही नहीं होगा। तो निश्चित ही ऑप्शन नंबर सी ज़्यादा सही आंसर यहाँ पे रहेगा। बारहवां प्रश्न है कि अपनी, आप अपनी कक्षा में बालकों की मौखिक अभिव्यक्ति का विकास कैसे करेंगे? लेखन द्वारा करेंगे, प्रश्न पूछ कर करेंगे, नाटक आयोजित कराकर करेंगे या चर्चा परिचर्चा कर कर करेंगे? तो इसमें तो सीधा सा उत्तर हो जाएगा, चर्चा परिचर्चा करके अपन मौखिक अभिव्यक्ति का विकास कर सकते हैं। तेरहवां प्रश्न है कि अधिगम हेतु उपयुक्त परिस्थितियां हैं, यानी सीखने के लिए अच्छी स्थितियां कौन सी हैं, सीखने के लिए उचित ढंग हो तो अच्छी बात है, प्रेरणा का योगदान, सीखने की इच्छा, सारी बातें सब सही है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर मित्रों हो जाएगा। अगला आपका प्रश्न है कि निम्न में से क्या एक उत्तम शिक्षण की विशेषता नहीं है? तो उत्तम शिक्षण की जो विशेषता नहीं है वो बताना है। यह बाल कठिनाइयों का निदान करता है, यह बाल कठिनाइयों का उपचार करता है, यह बाल योग्यताओं में संवर्धन करता है, यह संवेगात्मक अस्थिरता का सृजन करता है। तो अस्थिरता का सृजन नहीं करता, स्थिरता लेकर के आता है। तो ऑप्शन डी मित्रों यहाँ पे सही आंसर होगा। ये शिक्षण की एक विशेषता नहीं हो सकती। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न है कि यदि आप अपनी कक्षा में प्रभावशाली शिक्षण कराना चाहते हैं तो किस तरह का ज्ञान आपके लिए आवश्यक है? ये प्रश्न थोड़ा सा टाइपिंग में एरर हुआ है, तो किस तरह का ज्ञान आपके लिए आवश्यक है, ये ऊपर चला गया, इसके बाद ये आएगा, ठीक है। ए पाठ्य विषय संबंधी अंतर्वस्तु का ज्ञान, बी है शिक्षा शास्त्र संबंधी अंतर्वस्तु का ज्ञान, सी है पाठ्यक्रम संबंधी ज्ञान और डी है उपरोक्त सभी। तो प्यारे साथियों इसका आंसर आपका क्या रहेगा पंद्रह के प्रश्न में? पंद्रह के प्रश्न का जो सही उत्तर मित्रों रहेगा वो आपका रहेगा उपरोक्त सभी। सारी बातें बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला आपका प्रश्न, जब कोई बालक अपने पुराने अनुभवों के द्वारा सीखता है तो उसको क्या कहते हैं? साहचर्यात्मक सीखना कहेंगे, गामक सीखना कहेंगे, अधिगम स्थानांतरण है या इनमें से कोई नहीं है। पूर्व अनुभवों से सीख रहा है तो साहचर्यात्मक अधिगम कहेंगे, ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। अगला आपका प्रश्न, प्रगतिशील शिक्षाविदों के विचार से पाठ्यक्रम संबंधी अनुभवों की श्रृंखला को निर्धारित किया जाना चाहिए। ए बालकों की रुचियों के सातत्य अनुक्रम से या अनुक्रम में, और बी है आधारभूत पाठ्यक्रमों के संगठन के अनुरूप, सी है विषय वस्तु की तार्किकता के आधार पर, और डी है पाठ्यक्रम निर्माता के संगठन के आधार पर। तो देखिए, प्रगतिशील शिक्षाविदों के विचार से पाठ्यक्रम संबंधी अनुभवों की श्रृंखला को निर्धारित किया जाना चाहिए, तो विषय वस्तु की तार्किकता के आधार पर यह होगा। ऑप्शन सी बिल्कुल सही इसका उत्तर मित्रों रहेगा। चलिए आगे बढ़े। अगला आपका प्रश्न कि वह परिस्थिति जिसमें कोई बालक कुपोषण का शिकार हो सकता है। ए अधिक श्रम, अपर्याप्त निद्रा तो ठीक है ये तो, दूषित वातावरण, रोगग्रस्तता की स्थिति ये भी ठीक है, उपेक्षापूर्ण व्यवहार, खेलकूद की अवहेलना तो उपयुक्त सभी हो जाएगा निश्चित रूप से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न उन्नीस, संघर्ष का अर्थ है विरोध और विपरीत इच्छाओं में तनाव के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाली कष्टदायक संवेगात्मक दशा। यह किसका कथन है? ये मित्रों डगलस एवं हॉलैंड का कथन, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर यहाँ पे रहेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बीसवां आपका प्रश्न, बार बार कहने के बावजूद कोई बालक कक्षा में देर से आता है, आप उसकी इस समस्या का उपचार कैसे करेंगे? यहाँ पे देखिए हो क्या रहा है, बच्चा एक बार लेट आया तब अपन उसके घर वालों को थोड़ी संपर्क कर सकते, नहीं कर सकते। अगर अपन ने पहली बार लेट आया, अपन ने समझाया उसको, दूसरी बार फिर लेट आया, अपन ने फिर कारण पूछा, समझाया, दो तीन दिन ऐसे ही हो रहा है लगातार और लगातार ये घटना हो रही है बार बार कहने के बावजूद, फिर अपन क्या करेंगे? स्कूल के एचएम को बोलेंगे या उसे कक्षा में नहीं घुसने देंगे या उसके अनदेखी कर देंगे, तो क्या करेंगे? तो अनदेखी तो नहीं कर सकते, कक्षा में घुसने से नहीं रोक सकते बिल्कुल। और एचएम सर भी क्या कर सकते हैं जब अपन क्लास टीचर होके कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तो निश्चित रूप से यहाँ पे सही उत्तर होगा उसके अभिभावक को इस संबंध में सूचित करें, क्योंकि हम पहले एचएम को सूचित करेंगे, उसके बाद वो अभिभावकों को सूचित करेंगे, तो उससे बढ़िया है आप उससे उसके अभिभावकों से सीधा संपर्क साधिए ताकि पता चल सके यथास्थिति का। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा। अगर बच्चा एक बार ही लेट हो रहा है, मतलब एक बार लेट हुआ है, तो आप क्या करेंगे? तो बच्चे से उसका कारण जानने का प्रयत्न अपन करेंगे, ये आपका आंसर होना चाहिए वहाँ पे। ठीक है, वहाँ पे अभिभावकों को नहीं लेके आएंगे, बार बार हो रही है तब ये चीज़ करेंगे अपन। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका मित्रों सही उत्तर रहेगा। चलिए इक्कीसवां प्रश्न है कि बुनियादी शिक्षा का आधार मनोवैज्ञानिक माना जाता है, इसका प्रमुख कारण है। ए पाठ्य विषयों की अपेक्षा बालक को प्रधानता देना, बी है हस्तशिल्प को प्रधानता नहीं देना, सी है ज्ञानेंद्रियों की शिक्षा देना और डी है उपरोक्त सभी। तो मित्रों देखिए इसका आंसर जो होगा वो उपरोक्त सभी तो निश्चित रूप से नहीं होगा, क्योंकि हस्तशिल्प को प्रधानता नहीं देना इसमें शामिल हो ही नहीं सकता। तो बुनियादी शिक्षा का आधार मनोवैज्ञानिक माना जाता है, इसका प्रमुख कारण है पाठ्य विषयों की अपेक्षा बालक को प्रधानता देना। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर यहाँ पे आपका रहेगा। चलिए बाईसवां प्रश्न, व्याख्यान विधि हेतु सर्वश्रेष्ठ परिस्थिति कौन सी है? जब शिक्षक किसी नवीन एवं जटिल पाठ को पढ़ाना प्रारंभ करने जा रहे हों, एक तो नया पाठ और ऊपर से जटिल भी है और फिर ऊपर से व्याख्यान विधि, बिल्कुल नहीं हो सकता, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही नहीं हो सकता। बी है जब शिक्षक किसी सैद्धांतिक पक्ष की व्याख्या करना चाहता है, ये ठीक है, है ना। सी भी देखते हैं ऑप्शन क्या है कि जब शिक्षक किसी प्रदर्शन की व्याख्या करने में रुचि रखते हों तो एक प्रकार से प्रदर्शन की व्याख्या नहीं की जानी चाहिए, प्रदर्शन किया जाना चाहिए, बच्चों के सामने करके दिखाया जाता है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सैद्धांतिक पक्ष के बारे में अगर बताना है तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। और सैद्धांतिक शिक्षा ही आजकल जो ज़्यादा प्रचलित हो रही है मित्रों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न है कि नामांकन बढ़ाने, उनकी उपस्थिति बनाए रखने एवं बच्चों का पोषण स्तर सुधारने हेतु प्रा-, प्राथमिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पोषण सहयोग कार्यक्रम एमडीएम जिसको अपन बोलते हैं, कार्यक्रम कब शुरू किया गया? पोषाहार योजना 4 जून 2005 को, 26 जनवरी 2008 को, 2 अक्टूबर 2005 को या 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को। तो आंसर हो जाएगा 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को इसको प्रारंभ कर दिया गया था मित्रों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न है 24वां प्रश्न की प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए क्योंकि ए इसमें देश प्रेम की भावना विकसित होती है, बी इससे बालकों को पाठ्य पुस्तक समझने में सुविधा होती है, सी है इससे मातृभाषा के विकास में सहायता मिलती है और डी है बालकों को अपने आसपास के वातावरण को समझने में सहायता मिलती है। तो मित्रों इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा बालकों को अपने आसपास के वातावरण को समझने में सहायता मिलती है। निश्चित रूप से यही आंसर होगा क्योंकि मातृभाषा की बात है यहाँ पे। अगला आपका प्रश्न है कि एक बालक गणित समझने में बहुत कमज़ोर है, आप उसकी सहायता के लिए निम्न में से क्या उपचार करेंगे? ए प्रधानाध्यापक से इस विषय में परामर्श लेंगे, बी उस बालक के माँ-बाप से समुचित परामर्श लेंगे, सी है उस बालक से बात करके पता लगाएंगे कि गणित में उसकी क्या दिक्कत है और तत्पश्चात उसे दूर करेंगे। तो ये ठीक है ऑप्शन डी है कक्षा में गणित में सबसे तेज बालक को आदेश देंगे कि वह उस कमज़ोर बालक की मदद करे। देखिए आदेश देना जहाँ तक बात है तो सबसे पहले तो स्वयं ही अब उस उससे अपन बात करेंगे बच्चे से और बताएंगे कि भाई आपकी समस्या क्या है, उससे पूछेंगे, है ना, बताएंगे नहीं, उससे पूछेंगे कि क्या दिक्कत है, उसके बाद उस दिक्कत को दूर करेंगे। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा। देखिए सारे के सारे प्रश्न लगभग अप्लाइड प्रश्न हैं, तो आप ये समझ समझिए कि पूरे सिलेबस में से मैटर नहीं है, आपको प्रश्न अच्छे मिल रहे हैं उनको कीजिए, क्योंकि मैटर तो अपन कहीं से ही पढ़ लेंगे लेकिन प्रश्न बढ़िया मिलने मुश्किल है थोड़े से, तो बढ़िया प्रश्नों को करिए।
अप्लाइड प्रश्न आपको ये मिल रहे हैं। छब्बीसवां प्रश्न की मानसिक रूप से विकलांग बालकों की बुद्धि लब्धि क्या होती है? तो अस्सी से कम, सत्तर से अधिक, नब्बे से कम, अस्सी से अधिक, पचास से कम, चालीस से अधिक, या सत्तर से कम, पचास से अधिक, तो ऑप्शन डी होगा सत्तर से कम और पचास से अधिक, ये मानसिक रूप से विकलांग बालक जो वो कहलाते हैं। चलिए सत्ताईसवां प्रश्न की कक्षा कक्ष में शिक्षण प्रक्रिया के दौरान दो बालक आपस में बातें करते रहते हैं, आपके ख्याल से उनके इस कार्य से उन दोनों को हानि होती है, सारी कक्षा को हानि होती है, या शिक्षक का ध्यान बढ़ता है, या ये सभी कार्य होते हैं? तो निश्चित ही अगर ऐसी क्रियाविधि की जा रही, भाई पढ़ा रहा है शिक्षक और दो बच्चे आपस में बातें करें, दोनों की हानि होगी, पूरी कक्षा भी इससे बेचैन होती है, परेशान होती है और शिक्षक का ध्यान भी बढ़ता है निश्चित रूप से। तो ये सारी होंगी, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, बालकों के अधिगम का मूल्यांकन प्रमुख रूप से होना चाहिए। ए सतत एवं व्यापक प्रक्रिया से, बी प्रत्येक सत्र के अंत में, सी है प्रत्येक पाठ के अंत में और डी है वर्ष के अंत में। तो मित्रों इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका अट्ठाईस के प्रश्न का, यहाँ पे आपका सतत एवं व्यापक प्रक्रिया से, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न मित्रों उनतीसवां प्रश्न, सीखने के प्रतिफल के लिए सही है। ए प्रत्येक बच्चे के सीखने के प्रतिफल के लिए अलग से पोर्टफोलियो तैयार किया जाना चाहिए। बी है प्रत्येक कक्षा के लिए सीखने के प्रतिफल अलग अलग होते हैं। सी है प्रत्येक शिक्षक के सीखने के प्रतिफल अलग अलग होते हैं, सॉरी प्रत्येक विषय के, है ना, शिक्षक नहीं, प्रत्येक विषय के सीखने के प्रतिफल अलग अलग होते हैं। और डी है दो या तीन दोनों, ठीक है, दो व तीन दोनों सही। तो देखिए यहाँ पे आंसर होगा दो व तीन दोनों सही, क्योंकि सीखने के प्रतिफल का पोर्टफोलियो वगैरह कुछ तैयार नहीं करना होता, इसके लिए दस्तावेज रखने की आवश्यकता नहीं है। प्रत्येक बच्चे के लिए सीखने का प्रतिफल अलग अलग नहीं होता है मित्रों, एक पूरी कक्षा के लिए सीखने का प्रतिफल होता है और उसमें भी प्रत्येक विषय के लिए अलग अलग प्रतिफल होते हैं, तो दोनों बातें ठीक हैं, इसलिए ऑप्शन है डी यहाँ पे आपका सही आंसर मित्रों हो जाएगा। अगला आपका प्रश्न है कि शिक्षा के उद्देश्य का मूलभूत स्रोत क्या है? मानव अनुभव, शिक्षा प्रदान करने वाले कॉलेज, व्यावसायिक संगठन या उपरोक्त सभी। तो शिक्षा का मूलभूत मूलभूत स्रोत क्या है? मूलभूत अगर स्रोत पूछा जाए, है ना, वैसे स्रोत तो सारे ही हैं, लेकिन मूलभूत पूछा तो मानव के अनुभव, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। वो कहते हैं ना कि अक्ल बादाम खाने से नहीं बसीड़ खाने से आती है, तो वो बात है। मानव के अनुभव अनुभव जो है वो शिक्षा के उद्देश्य का मूलभूत स्रोत होते हैं, तो ऑप्शन ए सही आंसर आपका रहेगा। चलिए मित्रों, ये थे आपके नौवें पेपर के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। उम्मीद करता हूँ psychology के इन प्रश्नों को करने के बाद आपको निश्चित ही नया कुछ सीखने को मिला होगा और पेपर आपको अच्छा लगा होगा। अगर पेपर अच्छा लगा है तो ज़रूर से ज़रूर वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। इसके अलावा चैनल पर आप नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। प्रत्येक सुबह सात बजे आपको psychology का वीडियो मिलता है, सॉरी प्रत्येक सुबह नहीं, आ, मतलब आपको या तो हिंदी का इसमें वीडियो मिलेगा सात बजे सुबह रोज़ाना, या फिर आपको जो है वो साइको का, तो कभी हिंदी का मिल जाएगा कभी साइको का। इस प्रकार से अपन इसको रेगुलर करेंगे। और साइंस का आपका नौ बजे वीडियो आता है। ठीक है मित्रों, चलिए मिलेंगे अपन अगले वीडियो में एक और शानदार मॉडल पेपर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।